नमस्ते, welcome back. और आज हम menopause के बारे में बातें करेंगे, लेकिन हिंदी में बात करेंगे क्योंकि, अ, लास्ट टाइम मी मराठीत वीडियो टाकला होता, तो अब हिंदी में डाल रही हूँ। Menopause menopause एक, एक नेचुरल हार्मोनल माइलस्टोन है जो कि हर एक महिला के लाइफ में आता है। अ, लेकिन इस वक्त जो हमारे बॉडी में चेंजेस होते हैं, हम लोग we are often caught off guard with those changes, और फिर हमको लगता है कि शायद मेरे शरीर में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, मुझे menopause का ट्रबल हो रहा है और, अ, मुझे इसको फिक्स करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि menopause के टाइम पर एग्जैक्टली होता क्या है। तो menopause के टाइम पर हमारी जो ओवरीज है, ओवरीज जो कि, अ, हमारा हार्मोन ईस्ट्रोजन वगैरह प्रोड्यूस करती है, ये श्रिंक होने लगती है, मतलब कि ये छोटी होने लगती है। ये छोटी होने के वजह से, अ, हमारे बॉडी का जो ईस्ट्रोजन है ये गिरने लगता है over a period of time. और फिर ये गिरने के वजह से you know, oestrogen, progesterone, जिसको हम लोग टिपिकली फीमेल हार्मोन कहते हैं, वो गिरने के वजह से इवेंचुअली हमारा पीरियड जो है वो बंद हो जाता है। So this is a natural phenomenon. एक बार पीरियड बंद हो गया तो then the only thing that you can not do is have children biologically, that is what happens. ठीक है, तो बस यही menopause, अ, करता है, बाकी वो आपके लाइफ में रुकावट नहीं लाएगा। तो आपको संभोग का आनंद आप फिर भी उठा सकते हो, बस यही है कि बच्चा नहीं होगा क्योंकि पीरियड नहीं होने वाला है। जब पीरियड खत्म होके एक पूरा साल हो जाता है तो फिर ऐसा माना जाता है कि आपका menopause अभी कंप्लीट हो गया। Menopause के पहले हावेवर हमारा बॉडी थोड़ा सा चेंज होने लगता है, मतलब ये पूरी प्रक्रिया होने के लिए बॉडी कुछ कुछ अपने में बदलाव लाने लगती है। मोस्टली ये जो बदलाव है ये है आपके फैट डिस्ट्रीब्यूशन में चेंजेस होने लगते हैं। आपको याद होगा कि menopause होने के कई साल पहले हर एक लड़की goes through what is, what is called as menarche. Menarche मतलब अपना, आपका सबसे पहला पीरियड, जब आपका पीरियड चालू होता है। मेनार्च के पहले भी आपको, अ, अगर याद होगा तो ऑलमोस्ट टू इयर्स बिफोर, मतलब नॉट याद होगा पर अभी now that you are old enough आप भी ये बता पाओगे कि जब लड़कियां बड़ी होती रहती है तब हम उनको देख के ऑलमोस्ट दो साल पहले देख के ही उनके शरीर में जो बदलाव आया है उसको देख के ही हम बता, बता सकते हैं कि शायद अभी दो साल में, डेढ़ दो साल में इसको पीरियड आ जाएगा।
उनको थोड़ा थोड़ा सा ब्रेस्ट डेवलपमेंट आपको दिखेगा, थोड़ा थोड़ा स्टमक या वेस्ट में फैट आपको दिखेगा और फिर आप ये जान जाएँगे वो बॉडी में जो बदलाव आया है उसके वजह से आप जान जाओगे कि अगले एक दो साल में पीरियड आने वाला है। मेनार्च के टाइम पे क्या होता है कि ईस्ट्रोजन की मात्रा हमारे बॉडी में बढ़ने लगती है। ईस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ने के वजह से थोड़ा सा बॉडी फैट में बढ़ाव होने लगता है, हमको फीमेल लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स आने लगती है एंड उसके वजह से कोई भी जो हमारे से उम्र में बड़ी हो वो ये बता सकती है कि दो साल के बाद में पीरियड आने वाला है। वैसे ही पीरियड खत्म होने के टाइम पे दो साल के पहले जो भी सीनियर लेडीज हमारे अराउंड रहेंगी वो हमको देख के ये बता पाएँगी कि दो साल में इसका menopause होने वाला है। नाउ इंटरेस्टिंगली ईस्ट्रोजन अगर फट करके ड्रॉप हो गया, अगर प्रोजेस्ट्रॉन और ईस्ट्रोजन फट करके ड्रॉप हो गया तो आपको कई सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। प्रॉब्लम्स मतलब जो टिपिकली हम लोग menopause के symptom can have mood swings, you can have cravings, you may have sudden hair loss, you may have pigmentation, मतलब स्किन आपका uh, अच्छा ना लगे, उस पे दाने दाने आ जाए या उस पे पैचेस पैचेस आ जाए। फिर night sweats and hot flushes. Hot flushes मतलब रात में ऑलमोस्ट menopause के टाइम पे ऐसा रहता है ना कि जब uh, मियाँ बीवी एक ही बेडरूम में सोते हैं तभी ऑलमोस्ट ट्वेंटी इयर्स के लिए हस्बैंड अपने वाइफ को टॉर्चर करता है, कितने पे भी एसी लगा के, और वाइफ ऐसे you know she keeps sleeping under many blankets. Menopause के अराउंड ये चेंज हो जाता है। क्या चेंज होता है, हो जाता है कि वाइफ को गर्मी लगने लगती है और हस्बैंड को ठंडी लगने लगती है, बट वाइफ को स्टेडीली ठंडी नहीं लगती, उसको रात में कभी ठंडा कभी गर्म, कभी ठंडा कभी गर्म। तो कभी एसी चाहिए तो कभी एसी को बंद करो, फिर कभी पंखा लगाओ, कभी चद्दर ओढ़ो, कभी चद्दर को निकालो, पूरा रात यही सब चलता रहता है। These are typically called as hot flushes और night sweats. With all this you may also see some increase in weight or some change in the body fat distribution. So ये सारे चेंजेस हो जाएँगे अगर ईस्ट्रोजन फट करके गिर गया तो। तो हमारा बॉडी हमको क्या करता है menopause के अराउंड जो दो साल पहले आपको जो चेंज दिखाई देता है वो ये है कि आपके बॉडी फैट के मात्रा में थोड़ा सा you will see an increase, not too much of an increase, a mild increase. ये इंक्रीज बॉडी क्यों करता है? ताकि it is able to support you through the phase of menopause. मतलब instead of estrogen progesterone crashing, what will happen, is that ये जो बॉडी फैट है, क्योंकि मैंने मराठी में भी बताया था कि एक्चुअली मेरी एक आत्या है, उन्होंने मेरे को बहुत साल पहले बताया था, 20 साल पहले उन्होंने मेरे से ये मुझे ये बताया था। लेकिन कोई कोई चीज़ें रहती है जो आपके दिल और दिमाग में ऐसे घुस जाती है कि फिर वो ज़िंदगी भर नहीं निकलती। तो तभी मेरे को दुर्गा आत्या ने बताया था कि एक्चुअली बॉडी में दो चीज़ें हैं जो ईस्ट्रोजन प्रोड्यूस करती है, एक तो ओवरीज है और दूसरा जो है हमारा फैट सेल जो है वो भी हल्का सा ईस्ट्रोजन प्रोड्यूस करता है। तो एकदम से ईस्ट्रोजन का क्रैश ना आए उसके वजह से जो फैट सेल्स है वो थोड़े से बढ़ जाते हैं एंड they ensure कि हमारा ईस्ट्रोजन मतलब फीमेल हार्मोन का जो ड्रॉप होएगा वो एकदम से शार्प ड्रॉप ना हो, और वो so instead of having a sharp drop in the female hormones, you kind of get a blunt uh, you know, curve. अगर ब्लंट हो गया पीक तो फिर आपके ये सारे जो सिम्टम्स है वो आपको नहीं होंगे। जितना आराम आराम से ईस्ट्रोजन चढ़ेगा उतना ही आपको pigmentation, hair loss, night sweats, mood swings, इन सब का, इन सब के वजह से आप, आपका लाइफ बिगड़ेगा नहीं। तो ये बदलाव जो है इसको बिगाड़ में ना बदलने के लिए आपको आपके बॉडी के चेंजेस के साथ में you need to make peace with it. आपको आपकी सहमति देनी होगी आपके बॉडी को कि ठीक है भाई बदलो, बस बिगड़ो नहीं। और बिगड़ने के लिए आप मतलब बदल का बिगाड़ में कन्वर्जन तभी हो जाता है जब आप इस फेज में random diets, random exercise, random अभी मैं जवान हुई हूं, now I will live for myself, now I will night till like five o'clock in the morning I am gonna dance. अगर ऐसा सब आप करने लगे तो फिर वो बदल का बिगाड़ में कन्वर्जन uh, हो जाता है। नहीं तो ये बदल जो है ये आपको आपके हार्मोनल माइलस्टोन के तरफ आराम से पहुंचने का मौका देता है और उसके बाद में your body returns to the shape and size that it has always been at. तो don't struggle with this too much, that's the main message. अगर स्ट्रगल करोगे तो ये सारा आपको होगा। Now what are the things that we need to do? Okay, the first thing is diet. Diet पर आपको ध्यान देना है। डाइट पर आपको क्यों ध्यान देना है? क्योंकि याद रखिए कि बॉडी शिफ्ट हो रहा है, बदल हो रहा है, तो आपको आपके डाइट्स के डाइट के थ्रू सारे जो न्यूट्रिएंट्स है वो मिलने चाहिए, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी मिलने चाहिए। अभी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के लिए आप क्या करोगे, मार्केट में देखोगे तो menopause के लिए आपको बहुत सारे सप्लीमेंट्स मिलेंगे, लेकिन सिर्फ सप्लीमेंट्स लेके आपको ये सब में सुधार नहीं आएगा।
आपको अगर एक्चुअल में सुधार लाना है तो what you need to do with your diet is that diet का कोई भी नाम नहीं होना चाहिए। आपका डाइट होना चाहिए लोकल, सीजनल और ट्रेडिशनल। लोकल मतलब जो आपके आजू बाजू में ग्रो होता हो, सीजनल मतलब आम के सीजन में आम, अमरूद के सीजन में अमरूद, और चिक्कू के सीजन में या सपोते के सीजन में सपोता, बलम ककड़ी के सीजन में बलम ककड़ी। और ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल मतलब आपके दादी नानी ने जैसे आपको सिखाया हो उसी पारंपरिक रेसिपीज में खाना बनाना। आ, क्या है ये हमारा जो ट्रेडिशन है, ये हम लोग धीरे धीरे उसको गवाते जा रहे हैं। हम उसको गवाते जा रहे हैं क्योंकि हम लोग को उसकी वैल्यू नहीं है। हमको उसकी वैल्यू नहीं है क्योंकि लार्जली हमारा कुकिंग ट्रेडिशन का जो वेल्थ है ये हमको हमारे घर के महिलाओं के थ्रू आता है। हमारी बुआ, हमारी दादी, हमारी नानी, हमारी माँ, हमारी अम्मा, हमारी मासी, हमारी दीदी, हमारी आंटी, you know जो भी है, ये सब लोग हमको ये पारंपरिक विद्या का धन हम तक सौंपाते हैं। लेकिन कैसे करते हैं? ओरल विजडम के थ्रू, बता बता के। तो ओवरऑल क्या होता है कि जो ओरल विजडम में आता है, मतलब जिसे हम गुरु शिष्य परंपरा कहते हैं, जो मुझे बताया है तो उसके हिसाब से मैं करूंगी, ये जो एक अंडरस्टैंडिंग है ये ओरल विद्या है। This is how food wisdom reaches us. ये फूड विजडम हमारा जो है, मतलब लोकल सीजनल ट्रेडिशनल डाइट, खाना, ट्रेडिशनली खाना, ये ओरल है। ये आता है आपको आपके नेटिव लैंग्वेज में। तो ये आपको मारवाड़ी, सिंधी, हिंदी, गुजराती, मलयाली, तमिल, कश्मीरी, ये सब लैंग्वेजेस में आप तक पहुंचता है। It doesn't reach you in English and it comes through the form of women. अभी अनफॉर्चुनेटली हमको क्या हो गया है कि अगर ओरल है, नेटिव है और विमेन के द्वारा आया है तो हम लोग इसको कबूल ही नहीं करते हैं। तो हमको इसको मानना पड़ेगा for the tradition that it is, for the wisdom that it bestows upon us, that it allows us to overcome every change in our life with a smile on our lips. तो दिस uh, अभी वो आप अब्रॉड देखोगे कि आपके दादी नानी ने बताई हुई बात अभी साइंटिफिक मानी जाती है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने रिसेंटली घी के ऊपर हेडलाइन मारा। उसके पहले कुछ साल पहले हल्दी दूध का महत्व स्टारबक्स तक पहुंच गया and you can get turmeric latte और गोल्डन मिल्क और what ever else. लेकिन हमारी ये जो पुरानी आदत है कि हम अपने घरों में से जो विद्या है उसको जब तक कोई इंग्लिश का नाम देके कोई वेस्ट में से कहता नहीं, कोई न्यूज़पेपर हेडलाइन आता नहीं, तब तक हम लोग इसको जितना उसको भाव मिलना चाहिए उतना देते नहीं हैं। तो We have to value this wisdom for what it is. The reason why we should value this wisdom is because following this wisdom adds to diversity of the diet. Diversity of the diet मतलब ये आपको वो सारे न्यूट्रिएंट्स पहुंचाता है, वो सारे पॉलीफिनॉल्स पहुंचाता है, वो सारे फाइटो ईस्ट्रोजन्स पहुंचाता है, वो सारे न्यूट्रिएंट्स पहुंचाता है जो कि अब तक न्यूट्रिशन साइंस ने डिस्कवर तक नहीं किए। To give you a small example, जब आपके यहाँ पर गणपति वगैरह रहा होगा तभी शायद आपने रुशन की भाजी बनाई होगी या फिर आ, मोदक खाया होगा in rice flour and some coconut filling. फिर उसके बाद में अभी जो पितृ पितृपक्ष या श्राद्ध का पीरियड चल रहा है, वहां पर शायद आपने करेला का भाजी या पंपकिन का भाजी या तोरी का भाजी पूरी के साथ और राइस खीर के साथ खाया होगा। अभी जब नवरात्रि का टाइम आएगा तभी आप शायद सोंदल या उसर्स और उसके साथ में कुट्टू या राजगिरा या साबूदाना ये सब कुछ खाना चालू करोगे। उसी के साथ में शायद आप स्वीट पटेटो, अरबी, सूरन इसको भी आपके लाइफ में लेके आओगे। फिर जब दसरा आएगा तब शायद आप पूरी श्रीखंड या फिर आपके यहाँ का जो भी स्पेशलिटी मील है वो बनाओगे। फिर दिवाली के टाइम पे दिवाली की सारी पारंपरिक चीज़ें बनाओगे, लड्डू हो गया, you know Laddu हो, सेव हो, जो भी आप बनाते हो। अभी हर किसी का डाइवर्सिटी कवर करना पॉसिबल नहीं है, पर मेरा कहने का तात्पर्य यही है कि हर समय हम हमारे डाइट में नेचुरल चेंजेस लेके आते हैं। जब हम लोकल सीजनल ट्रेडिशनल डाइट से उठ जाते हैं तब हम सारी उन चीज़ों से उठ जाते हैं जो कि हमारे डाइट में नेचुरली डाइवर्सिटी लेके आते हैं, क्योंकि राइस खाना अलाउड नहीं है, आ, सामो चावल तो बिल्कुल नहीं खा सकते, साबूदाना की तरफ मैं तो देख भी नहीं सकती, अरे स्वीट पटेटो में तो बहुत स्टार्च है, अरे उसमें तो बहुत फैट है, अरे इसमें तो मेरे अमाइनोज मैं कवर नहीं कर रही हूँ, अरे ब्ला एंड ब्ला, तो you know this is endless, this thing is just endless. तो एक भी डाइट पर मत जाइए, डाइट को कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट के तरफ मत रिड्यूस कीजिए, आपके काम में नहीं आएगा। स्पेशली menopause के टाइम पे ये सारे जो आपके प्रॉब्लम्स हैं उनको बढ़ाएगा। तो लोकल सीजनल ट्रेडिशनल डाइट होना चाहिए, डाइवर्सिटी होनी चाहिए, विविधता में ही एकता है। अगर विविधता गई तो लाइफ न छोटी हो जाती है। वैसे वाली लाइफ जहां पर आपने पूरी विविधता छोड़ दी और अभी बस मैंने सबके लिए सब कुछ किया लेकिन मेरे लिए कभी किसी ने कुछ नहीं किया, अभी ये जो फीलिंग है, ये जो हम विविधता हमारी छोड़ देते हैं, हम जब हमारे खुद के लिए जो हमने अलग अलग रोल्स अडॉप्ट किए हैं वो छोड़ देते हैं और हमारे लाइफ के रोल को बस एक बना देते हैं, तो फोर्टीज़ में आके हम रो ही जाते हैं। तो उस विविधता को अगले 40 साल आप मत खोइए, उसे बना के रखिए, लेकिन बना के रखने के लिए आपको local seasonal traditional diet follow करना पड़ेगा। इस समय पर menopause के टाइम पे कोई भी आपको डाइट पे नहीं होना चाहिए, not even on fasting और ऑन इंटरमिटेंट फास्टिंग। बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे लोग कहते हैं अरे हम लोग तो पहले से ही सिर्फ दिन का दो बार ही खाते थे। वैसे अगर आप नेटिव लैंग्वेज पर ध्यान दो तो दिन का दो ही बार खा लेती है इस, या दिन का चलो दो रोटी मिल जाती है, was basically a method of saying के जैसे तैसे सर्वाइव कर रही है, थ्राइव नहीं कर रही, लाइफ को एंजॉय नहीं कर रही, बस गुजारा हो रहा है। अगर गुजारा होते रहेगा तो ये सारा जो है ये प्रॉब्लम्स बढ़ते जाएंगे। आज अगर आपके पास एजुकेशन है, फूड के तरफ एक्सेस है, तो you must make the most out of it. और the reason why हमारे सोसाइटी में लोग ये कह देते हैं कि अरे हम तो दो ही बार खाते थे, वो इस वजह से है कि ये जो संपत्ति है this has come from women, this has not come from men. कौन सी संपत्ति? कि शंकरपाड़ा कैसा बनाना है, मठरी कैसे बनानी है, हींग का अचार कैसे डाला जाता है, लड्डू कैसे बनता है, गोंद का लड्डू और राजगिरे का लड्डू में क्या फर्क रहेगा, शक्कर किस में जाएगी, गुड़ किस में गिरेगा, अगर गुलाब है तो गुलाब का क्या बनेगा, गुलकंद बनेगा या गुलाब जल बनेगा। ये जो हम लोग घर में हमेशा हमारा किचन फुल रहता था खाने के साथ, अगर कोई तीन चार बजे आया तो उसको चाय के साथ नाश्ता ज़रूर मिलता था। और नाश्ते में फिर जो भी हमने फ्रेश ड्राई स्नैक्स बना के रखे जो हमारे किचन में आठ दस दिन रहते थे, that is the stuff that we use to be eating. फिर वो चिवड़ा हो, चकली हो, मुरुक्को हो, मठरी हो, you know, we have had a rich tradition of eating and of uh, feeding people, and we have the good sense of knowing where to stop eating. हमेशा हमने ये भी सुना है हमारे दादी नानी के थ्रू कि ध्यान दे के खाओ, तो हम लोग ऑब्वियसली सही खाते हैं और सही समय पर अपना खाना रुका देते हैं। So it's really about going and revaluing this wisdom, um, you know, ताकि हमारी डाइवर्सिटी बनी रहे। जब हम डाइट्स पे जाते हैं, चाहे वो कैलोरी डेफिसिट के हो, चाहे वो कीटो हो, चाहे वो फास्टिंग हो, चाहे वो जो भी हो, you know, तब क्या होता है, हमारी डाइवर्सिटी श्रिंक होती है, हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स श्रिंक होते हैं और सारे menopause के सिम्टम्स और बॉडी फैट बढ़ता है। तो ये डेंजरस है इस समय पर uh, कोई भी ऐसा डाइट करना जो कि सस्टेनेबल ना हो। तो सस्टेनेबल का मतलब क्या है?
सस्टेनेबल का मतलब ये है कि ऐसा डाइट करना जो कि आपके बच्चे भी कर पाए, जो कि आपको सारे फेस्टिवल्स सेलिब्रेट भी करने दे, जो कि आपको फूड के बारे में कॉन्फिडेंट और कंफ्यूज नहीं फील करवाए, और जो आपको लगे कि हाँ ये मैं अभी पूरे उम्र भर खा सकती हूँ, ये मैं अभी अगले चालीस साल तो आराम से खा सकती हूँ। अगर डाइट सस्टेनेबल रहेगा तो ये सारे जो सिम्टम्स है वो चले जाएंगे, आपके डाइट में विविधता रहेगी, आपकी स्किन ग्लो करेगी, आपकी वेस्ट छोटी हो जाएगी, आपका constipation, acidity, bloating, mood swings चला जाएगा और आपका धीरे धीरे लेकिन श्योर एंड स्टेडी वे में वजन उतरते रहेगा। So remember this, this is the most important thing that I would like to say to you about your diet. वैसे अगर आप बुरा ना मानो तो मैं आपको और एक बात कहना चाहूँगी। वैसे ये लोग, हम लोग मुंबई में ऐसा बोलते हैं कि जब हमको कोई भी चीज़ की वैल्यू नहीं है तब हम बोलते हैं कि क्या बाप का माल समझा है क्या, पर एक्चुअली जो बाप का माल रहता है, जो हमको हमारे फैमिली लीनिएज से, मेन से जो आता है, उसकी हमको वैल्यू बहुत रहती है। एक्चुअली ये जो हमारे दादी नानी, मदर्स, मामी, बुआ, मासी, इनसे जो हमको माल या विजडम मिलता है उसको हम बाप के माल के तरह यूज करते हैं। वो बाप का माल नहीं है, वो माँ का माल है, उसको ठीक से यूज करना है और अपने बेटियों तक और बेटों तक आगे पहुंचाना है। ये शायद हमारा एक ही ऐसा जनरेशन है which may not treat it with the respect that it deserves, and if we do that तो फिर हमारा कल्चर अप्रोप्रिएट होते रहे, रहेगा। कोई और हमको हमारी ही विद्या पिल, पोषण, पाउडर में पैकेज करके बेचेगा और हम पैसे देके उसको खरीदेंगे। तो हर किसी की वैल्यू पैसों से नहीं होती है, पहचान से होती है। सो इसे पहचानिए और इसे अपनाइए। Second point is on exercise. आपको कौन से टाइप की एक्सरसाइज करनी चाहिए? आपको ऐसी एक्सरसाइज करनी चाहिए जिसमें आपकी स्ट्रेंथ बढ़े, जिससे आपका स्टैमिना बढ़े, जिससे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़े और जिससे आपकी स्टेबिलिटी बढ़े। तो योगा हो और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, कार्डियो, सबका कॉम्बिनेशन होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कम से कम दो दिन हफ्ते के आपको करना चाहिए। योगा जो कि ये सारे फैक्टर्स को you know train करता है, वो भी आपको कम से कम टू टाइम्स अ वीक करना चाहिए। तो किसी भी ट्रेडिशनल स्कूल में जाके आप योगा सीख सकते हो। स्ट्रेंथ ट्रेनिंग के काफ़ी सारे वीडियोस मैंने पहले रिलीज़ किए हुए हैं, आप उन्हें देख लीजिए, घर पे फॉलो कीजिए।
एक्सरसाइज जो है आपको कम से कम तीन घंटा हर हफ्ते के एक्सरसाइज करनी है। अभी सप्ताह में तीन घंटा निकालना खुद के लिए काफी आसान बात है, तो आसान बातों को मुश्किल मत बनाइए, पहले खुद के लिए समय निकालिए, उसके बाद में जो बाकी सब कुछ है वो कीजिए। अगर आधा घंटा भी आप खुद के लिए नहीं निकाल पा रहे हो तो ध्यान रखिए आप आपका घर और करियर भी अच्छे से नहीं चला रहे हो। जब आप आधा घंटा खुद के लिए निकालते हो और एक्सरसाइज करते हो, हर रोज का आधा घंटा या हर अगले एक दिन छोड़ के एक घंटा, तो it's a reflection of what a good life you have led and how efficiently you have managed everything that you have taken on, whether it's a home, whether it's a career, whether it is both, whether it is, uh, pets, whether it is children, whether it's whatever that, uh, you have taken on in your life. तो थ्री आवर्स अ वीक ये तो करना ही है, चाहे जो भी हो जाए, ओके? और कब तक करना है? menopause होने तक तो नहीं, मरने तक, मरने तक इतना एक्सरसाइज, uh, करना है ताकि हम और किसी पर डिपेंडेंट ना हो। तीसरी चीज जो आपको करनी है वो है रेस्ट एंड रिकवरी। बहुत लोग हैं जो कि ऑलमोस्ट उम्र भर रेस्ट और रिकवरी करते ही नहीं हैं और फिर menopause पे आते ही बोलते हैं now I am going to take me time. अभी लाइफ ऐसा नहीं होता है कि पहला we time और उसके बाद में मी टाइम। लाइफ जो है it's an interaction of we and me time. अगर मी टाइम नहीं रहेगा तो we time भी नहीं होएगा, और अगर we time नहीं होएगा तो मी टाइम भी नहीं रहेगा। So what should you do? You must make sure that you are napping at least 20 minutes in the afternoon and you are preponing your bedtime to between 9:30 and 11 p.m. in the night. ये दोनों करना बहुत ज़रूरी है। अगर दोपहर में आप ज़्यादा सो गए तो रात को सो नहीं पाओगे। अगर रात को आप सो नहीं पाए, not because you have slept in the afternoon but maybe because you are going through one of these symptoms, तो फिर यही है कि, अ, आप डाइट पे हो तो आप सो नहीं पाए, and, uh, that's a terrible reason to lose your sleep. इश्क में नींद जाना और डाइट में नींद जाना में बहुत बड़ा, अ, फर्क है। अगर आप डाइटिंग करने लगे, अगर आप ओवर एक्सरसाइजिंग करने लगे तो फिर रात को बराबर नींद नहीं आती है। रात को बराबर नींद नहीं आई तो ये सारे सिम्टम्स का त्रास बढ़ेगा, घटेगा नहीं। तो उसको घटाने के लिए टाइम पे सोइए और दोपहर के 20 मिनट आप खुद के लिए नैप निकालिए। This is the me time that we are looking at. At least हफ्ते के 5 से 6 दिन तो इसी समय पे आप सोइए। एक आध दिन आप रात भर जागे, there is no problem, but at least five to six days every week this is what you should do, and every day this is what you should nap. Sunday है तो दो घंटा सोऊं क्या? नो। संडे है या सैटरडे है, फिजियोलॉजी को कुछ फर्क नहीं पड़ता है। It wants you to live your life in a regulated manner. Last में आपका menopause कब होएगा, आपको कैसे पता है कि आपका menopause कब होने वाला है? फोर्टी के बाद में होता है क्या, फिफ्टी के बाद में होता है क्या? तो ये टिपिकली ये जो चीज़ें हैं ये जेनेटिक रहती है। अगर आपको ये जानना है कि आपका menopause कब हुआ है तो आपको ये जानना पड़ेगा कि आपके मदर का menopause कब हुआ है। मोस्टली आपके मदर का, मासी का और बुआ का, वन ऑफ देम के हिसाब से आपका menopause होता है। Mother is the most closest link, so find out. And let's say if your mother has menopaused at around forty six, so फिर आपका उसी जोन के अराउंड menopause होगा। If your mother has menopaused at about fifty two, तो उसी जोन में आपका menopause होगा। एनीवेज, menopause में आप हो या ना हो, सही डाइट, सही एक्सरसाइज और सही तरीके का रेस्ट और रिकवरी करने के लिए किसी भी मुहूर्त की आपको ज़रूरत नहीं है। वो आप आज से ही चालू करो और उम्र भर करो। यही इच्छा ईश्वर से करती हूँ और आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।